नमस्कार, मैं हूं अशोक और स्वागत करता हूं आपका Mechanical Nexus में। आज डिस्कस करेंगे हम net positive suction head के बारे में, जिसे शॉर्ट फॉर्म में npsh के रूप में लिखा जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं और सबसे पहले आज हम बात करेंगे कि हमें npsh की रिक्वायरमेंट क्यों पड़ी। तो उन सभी ऑपरेटिंग कंडीशन को सबसे पहले आइडेंटिफाई करना और फिर उनको अवॉइड करना जिनके कारण किसी भी फ्लूइड के अंदर वेपोराइजेशन होता है, क्योंकि अगर यहाँ पे वेपोराइजेशन होगा तो यहाँ पे एयर बबल डेवलप होंगे और एयर बबल के कारण कैविटेशन बनेगा, जो कि पंप के लिए बहुत हैजार्डस है। ओके, बहुत सारे इससे डिसएडवांटेज होते हैं पंप को, एफिशिएंसी घटती है, वियर एंड टीयर होता है, इम्पेलर पे फटीग होती है और भी बहुत सारे डिसएडवांटेजेस हैं, तो उनको हमें अवॉइड करना है। तो उनको अवॉइड करने के लिए ही हम यहाँ पे npsh को पढ़ते हैं। अब हम बात करते हैं कि npsh क्या है। देखिए npsh को अगर हम मैं सिंपल फॉर्म में आपको बताऊं तो जो हमारा प्रेशर है, यहाँ पे कौन सा प्रेशर है, सक्शन के द्वारा एक प्रेशर अप्लाई किया जा रहा है, इसे सक्शन प्रेशर कहेंगे। ये एक फ्लूइड है, इस फ्लूइड का एक अपना वेपर प्रेशर भी होता है। तो इन दोनों का जो डिफरेंस होता है उसको हम npsh कह सकते हैं। ये एक कॉमन डेफिनेशन है। अगर मैं इसको आपको लिखूं तो ये हमारा सक्शन प्रेशर, ओके, ये सक्शन प्रेशर को ही इनलेट प्रेशर के नाम से भी जाना जाता है। Okay, inlet pressure minus vapour pressure. अब देखिए वेपर प्रेशर क्या होता है। वेपर प्रेशर एक वह प्रेशर होता है जो वेपर द्वारा लिक्विड के सरफेस पर अप्लाई किया जाता है। इसके कारण भी बॉइलिंग होती है सरफेस के अंदर, जिसके कारण आगे चल के कैविटेशन जैसे फेनोमेना डेवलप होते हैं। और सक्शन प्रेशर क्या होता है? सक्शन प्रेशर वह प्रेशर होता है जो यहाँ पे फ्लूइड को सक करने के लिए हेल्प करेगा। वो कैसे करेगा थोड़ा इसको देख लेते हैं। मान लीजिए ये मेरा एक पंप है और इस पंप का यहाँ सक्शन पाइप है। सक्शन पाइप नीचे हमारे सम्प से कनेक्टेड है। सम्प में जो वाटर है उसे हमें सक करना है। तो यहाँ पे देखिए सम्प में कैसा प्रेशर है, एयर का प्रेशर है, यहाँ चारों तरफ एयर है चारों तरफ। तो यहाँ पे किस तरह का प्रेशर हुआ, एटमॉस्फेरिक प्रेशर। ओके, अब यहाँ पे पंप देखेंगे, ये इम्पेलर आगे चल के मोटर से कनेक्टेड है। मोटर को जब हम मोटर के रोटेशन से ये इम्पेलर घूमता है, जब ये इम्पेलर रोटेशन देगा तो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स जनरेट होगा। ये सेंट्रीफ्यूगल फोर्स क्या करेगा, यहाँ पे जो भी फ्लूइड है उसको ये बाहर की तरफ फेंकेगा, यानी इसके पेरीफेरी की तरफ फेंकेगा आई से। ये इसकी आई कही जाती है इम्पेलर की, इससे बाहर की तरफ फेंकेगा। इससे क्या होगा, इससे होगा ये कि जैसे ये फ्लूइड को बाहर फेंकेगा तो इसकी आई में क्या जनरेट होगा, वैक्यूम।
और वैक्यूम क्या है, एक तरह का नेगेटिव प्रेशर है। तो यानी आई ऑफ इंपेलर पे नेगेटिव प्रेशर डेवलप होगा, यहाँ पे हमारा पॉजिटिव प्रेशर है। तो इस प्रेशर डिफरेंस के कारण हमारा फ्लूइड हमारा हायर प्रेशर से लोअर प्रेशर की तरफ फ्लो होना स्टार्ट कर देता है। इस तरह से यहाँ पे सक्शन स्टार्ट होता है। इसी को सक्शन प्रेशर, इनलेट प्रेशर या सक्शन प्रेशर हेड के नाम से जाना जाता है। इसको थोड़ा और डिटेल में समझते हैं। मान लीजिए यहाँ पे एक चार्ट ले लेते हैं जिसमें वर्टिकल एक्सिस पे हमारा प्रेशर है जो कि, और हमारा हॉरिजॉन्टल एक्सिस में पंप की कंडीशंस है, एंड कंडीशन, जैसे सक्शन, ये हमारा आई ऑफ इंपेलर है और यहाँ पे है मेरा डिस्चार्ज। ओके, अब मान लीजिए मैंने जैसे अभी डिस्कस किया हर एक फ्लूइड का अपना एक वेपर प्रेशर होता है। मान लीजिए यहाँ पे हमारा फ्लूइड है कोई एक्स, उसका यहाँ पे इसका ये वेपर प्रेशर लाइन है, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ इसकी, ये है इसकी वेपर प्रेशर लाइन। ओके, कुछ भी फ्लूइड आप मान लीजिए। अब देखिए सबसे पहले क्या हुआ, यहाँ पे कैसा प्रेशर है, इस पॉइंट पे हमारा हायर प्रेशर है, कैसा एटमॉस्फेरिक प्रेशर। मान लीजिए यहाँ पे हमारा एटमॉस्फेरिक प्रेशर स्टार्ट होता है। ओके, इसे ए ले लीजिए, मैं इसको ए मान लेता हूँ इस पॉइंट को। ओके, ये पूरे के पूरे में सेम प्रेशर रहेगा। जैसे ही आई के पास जाएगा, इंपेलर के आई के पास, तो अभी हमने डिस्कस किया यहाँ पे कैसा प्रेशर है, नेगेटिव प्रेशर। तो यानी यहाँ से प्रेशर का क्या हो रहा है, यहाँ से प्रेशर ड्रॉप हो रहा है। ये इंपेलर के आई पे सबसे मिनिमम प्रेशर होता है। याद रखना पंप के केस में सबसे ज़्यादा जो मिनिमम प्रेशर होता है वो आई ऑफ इंपेलर पे होता है। अब ये पंप का काम क्या है, प्रेशर डेवलप करना। तो अब यहाँ से प्रेशर द्वारा राइज होना स्टार्ट हो जाएगा। तो eye of impeller will generate much pressure to deliver at a certain height. ये पॉइंट अब मान लीजिए अगर सी है तो ये पॉइंट सी है, और ये इंपेलर बी मान लीजिए तो ये जो पॉइंट है ये मेरा बी है। तो इसमें आपको एक चीज देखिए, ये जो जोन है, ये जो जोन है इसको कहा जाता है N P S H, N P S H zone. यहाँ पे बात हुई थी नेट पॉजिटिव, यानी चीज नेगेटिव नहीं होनी चाहिए। नेगेटिव मतलब वेपर प्रेशर से नीचे आएगा तो नेगेटिव, इससे ऊपर है तो पॉजिटिव, इसलिए यहाँ पे वर्ड आया है नेट पॉजिटिव। इसी जोन को पॉजिटिव जोन कहा जाता है। और सक्शन हेड, इसको सक करने के लिए जो प्रेशर चाहिए, डेवलप चाहिए, जो हाइट चाहिए, उसको कहा जाता है हेड। इसी को कहा जाता है suction net positive suction head, यानी ये zone net positive suction head कहलाएगा। मान लीजिए अब मेरा यहाँ पे प्रेशर, जो पॉइंट बी पे जो प्रेशर है आई ऑफ इंपेलर पे, इतना ज्यादा नीचे गिर गया कि इसने इस फ्लूइड की वेपर प्रेशर लाइन को क्रॉस कर दिया। मान लीजिए ये मेरा प्रेशर आया, ये मैंने ब्लू लाइन से डॉटेड से आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ।
मान लीजिए इस तरह का कुछ प्रेशर जोन डेवलप हो गया, इससे क्या होगा, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे फॉर्मेशन ऑफ बबल यानी बबल्स बनना स्टार्ट हो जाएंगे। ये बबल्स बन गए और अगर यहाँ पे जैसे ही बबल्स बनना स्टार्ट हो जाते हैं, ये बबल्स आगे कैरी करेंगे और जैसे ही हाई प्रेशर जोन मिलेगा, हाई प्रेशर जोन कौन सा, ये पूरा हाई प्रेशर जोन है, तो ये फट जाएंगे। जैसे ही फटेंगे कैविटेशन स्टार्ट हो जाएगा पंप के अंदर। देखिए इसी को अवॉइड करते हैं हम, इसलिए मैंने सबसे आपको पहले बताया ये वही ऑपरेटिंग कंडीशन है जिसको पहले हमने आइडेंटिफाई किया और अवॉइड किया ताकि हम कैविटेशन से बच सके। और इसी जोन को N P S H zone के नाम से भी जाना जाता है। यही N P S H का मतलब है। I hope आपको थोड़ा अच्छे से समझ में आया होगा। अब लास्ट हम बात कर लेते हैं इसमें लगने वाली इक्वेशन की। अब इसे थोड़ा मैथमेटिकली और डिटेल में समझते हैं। देखिए हम यहाँ पे एनर्जी इक्वेशन अप्लाई करते हैं। ये है energy equation at point point one, इसे पॉइंट वन मान लेते हैं और इसे पॉइंट टू मान लेते हैं इंपेलर को। ओके, I of impeller में at point one and point two. ठीक है, एनर्जी इक्वेशन मतलब बर्नौलीस इक्वेशन। ओके, तो एनर्जी इक्वेशन हम अप्लाई करेंगे वन एंड टू पे। चलिए अप्लाई कर देते हैं। मान लीजिए पॉइंट वन पे करते हैं तो एनर्जी इक्वेशन मैं लिख देता हूँ P by rho g, rho g मतलब इसे स्पेसिफिक हीट के टर्म में भी आप लिख सकते हैं चाहे तो, V square by two g plus में Z one. Okay, same point two पे करेंगे हम, P by rho g V square by two g plus में जेड टू। अब देखिए यहाँ पे पॉइंट वन की बात करें तो प्रेशर पी वन लिख लेते हैं। ओके, यहाँ पे प्रेशर टू है तो यहाँ पे पी टू लिख लेते हैं। यहाँ पे वेलोसिटी कैसी है, वन पॉइंट की है, यहाँ पे वेलोसिटी टू पॉइंट की है। अब अब देखिए अगर पॉइंट वन की बात करें तो हमारे ये चीज़ें रहेंगी एनर्जी इक्वेशन में, मगर पॉइंट टू में क्या देखेंगे, यहाँ पे बेंड्स है, नो रिड्यूसर है, फ्लैंज है, तो इसके कारण लॉसेस होते हैं, तो इसमें लॉसेस और ऐड हो जाएंगे, ये लॉसेस ऐड हो गए। चलिए अब हम इसको सॉल्व करते हैं इस इक्वेशन को। इस इक्वेशन को सॉल्व करने के लिए बहुत सिंपल है। देखिए प्रेशर रहेगा कुछ ना कुछ एटमॉस्फेरिक प्रेशर है, तो आप इसको पी वन रो जी लिख लीजिए। ओके, यहाँ पे वेलोसिटी देखिए, यहाँ पे पानी कैसा रुका हुआ है, कोई वेलोसिटी नहीं है, वेलोसिटी जीरो। हाइट कैसी है इस पॉइंट की, जीरो। ओके, अब पी टू की बात कर लेते हैं। पी टू हमारा कुछ ना कुछ यहाँ पे प्रेशर बनेगा, कुछ भी नेगेटिव प्रेशर है मगर प्रेशर तो है, रो जी। ओके, वेलोसिटी देखते हैं, यहाँ पे कुछ ना कुछ वेलोसिटी होगी जिसके कारण यहाँ पे फ्लूइड कैरी कर रहा है, तो इसको कहते हैं V two by two g. और देखिए जेड टू, जेड टू यहाँ तक की हाइट की बात कर रहा है। यहाँ तक की हाइट क्या होती है, आई ऑफ इंपेलर से, ये इंपेलर की आई है, इस लेवल तक की जो हाइट है उसे एच एस के नाम से जाना जाता है, यानी स्टैटिक हाइट। ओके, मैं एच एस लिख देता हूँ जेड टू की जगह, और लोसिस इसे एच एफ के रूप में हम लिख लेते हैं। थोड़ा इक्वेशन को इजीली सॉल्व हो जाएंगे इससे। अब देखिए इससे क्या हमें समझ में आया, इससे ये जीरो जीरो हटा देता हूँ मैं यहीं पर ही। ओके, अब मेरे को क्या निकालना है, पी टू, क्योंकि बाहर वाला प्रेशर तो मेरे पे है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर क्या है या फिर किसी भी कंटेनर में जो प्रेशर है क्या है, बट मुझे इस आई ऑफ इम्पेलर का प्रेशर नहीं पता, तो मेरे को पी टू निकालना है। तो पी टू निकालना है, बाकी टर्म्स को इसको मैं उठा के यहाँ ले आता हूँ, ये वाली टर्म्स पूरी की पूरी उठ के इधर आ जाएगी। तो इसको आगे हम सॉल्व करते हैं। तो ये हो गया मेरा P two rho g equal to P one rho g minus ये पूरी की पूरी terms V two two g plus में एच एस और एच एफ फ्रिक्शन लॉसेस, और ये मेरी हाइट है इसकी। तो देखिए इससे आपको क्या लग रहा है, इससे ये पता चल रहा है टू क्या है हमारा, टू है इम्पेलर और वन क्या है हमारा एटमॉस्फेरिक। ओके, यहाँ पे मान लीजिए आप इसे ए टी एम लिख दीजिए थोड़ी अच्छी अंडरस्टैंडिंग के लिए। इससे ये पता चलता है अगर आपको यहाँ का प्रेशर निकालना है पी टू का, तो कैसे निकलेगा, एटमॉस्फेरिक प्रेशर जो भी होगा या जो भी यहाँ पे आपका प्रेशर आप लेके चल रहे हैं उसमें से आप माइनस कर दीजिए this terms, इसको मैं ब्रैकेट में ले लेता हूँ उस पूरी टर्म्स को, इसे माइनस कर दीजिए तो आपका जो भी यहाँ पे प्रेशर आ रहा है नेगेटिव प्रेशर यानी this pressure point at point B, ये निकल के आ जाएगा। इस तरह से आप इसे काउंट कर सकते हैं। अब इसको npsh के टर्म्स में समझ लेते हैं। देखिए अगर आप चाहते हो कि हमारे पंप में कैविटेशन ना हो तो उसके लिए सिंपल सी टर्म्स है, वो ये है कि जो हमारा P two by rho g है, ये जो है ये हमेशा याद रखना ये ग्रेटर देन होना चाहिए इससे, पी वन रोजी से हमेशा ग्रेटर देन होना चाहिए। या इसे आप इस तरह लिख सकते हैं, इस इक्वेशन में इसको मैं इधर ले आऊं तो ये माइनस हो जाएगा, यानी कि कुछ इस तरह से P two by rho g minus P one by rho g, it must be greater than zero. अगर ये जीरो से बड़ा है तो आपके पंप में कैविटेशन नहीं होगा, अगर ये जीरो से कम हो जाता है तो ये हमेशा कैविटेशन का रूप लेगा। तो ये npsh की कंडीशन है, npsh की कंडीशन है किसी भी पंप में इसकी एनर्जी इक्वेशन को बैलेंस करने के लिए। तो I hope आपको थोड़ा आइडिया लगा होगा। Thank you for watching.